सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियो के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सबस्क्राइब करें और बैल आइकन पर क्लेक करें असलाम लेकुम खुश्चाम देट सुब खेर सारे पाकिसान को प्यारे पाकिसान को प्रोग्राम का नाम है गुड मॉनिंग कराची और मैं हूँ आपका मिजबान मुहमद यासर प्रोग्राम में बात हो रही है जनाब कुछ पिछले दिनों से खबरों के हवाले से कुछ हम लेकर आ रहा है गुजश्चतर रोज खास और पर जो प्रोग्राम हुआ है उसमें बहुत सारे लोगों ने जो है उपने पर प्रोग्रामाद भेजे और जानवरों के हवाले से जो लोग शौक रखते हैं वो खास और बड़ा दिल्चसपी का इसार कर रहा है थे बहुत सार अमरास के हवाले से गुटगू होती है मुटलिफ डॉक्टर्स यहां पर हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होते हैं उसको काफी पजीराई मिल रही है और एक दवा फिर गुजारिश है कि बहुत सारे परगामात मिलते हैं और स्कैजूल गैस्ट होते हैं वो आते हैं म मुक्तलिफ हवाले से डॉक्टर से ने के लेते हैं आपकी बीमाणियों के खाले से कुछ एक अहम मसाइल की तरफ जो हुने शानदाई करवाई गई है देखने वालों की जानब से यकिनन उसके पर बात करेंगे खास वर पे जो मसाइल हैं जो बल्दियाती मसाइल हैं उसके हवाले से शिकायत वासारी मौसूर होती है तो कुशिश यह होती है कि अंतमाम के ओपर जो हो गुफटगू की जाए थारिटी सक आपकी बात जो हो पहुँचाई जाए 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 तो वो इंशालला सलसला जारी रहेगा जनाब इसके लाबा जो खबरे है उसके हावाले से बात करती मेडािए जैसा भी बात हो आए थी सोशल मेडिया के हावाले से कल بھیमनेया तषक्रा किया था कि सोशल मेडिया के जरीए पेघमाद जो हो भीजए जां otherwise था रहे हैं और आचकल के दोर में इनटरेट तक जो एक् पैकेज जो हो दिया करते थे तो लोगों की अंडिस्टैंडिंग में इतनी वह चीज नहीं आती थी किदर डिड़क्शन हो रही है किस जगा पैसे जादा चार्ज हो रहा है लेकिन अब क्योंकि यूफोन के यूजर्स के वाले से जैसे कल भी बताया गया आपको के एक प्रामाद भेज सकते हैं और अपने फ्रेंज और फैमिली के साथ जो है वो राप्ते में रह सकते हैं तो ये बताने यहां पर ज़रूरी है कि सोशल मीडिया के जरीए पैखमाद जो मौसूल हो रहा है और लाइफ कॉल जैसे भी बात थोरी थी कुछ दियर पहले भी कि खाहरा है रास आपकी काल जयों वो कम प्रोगरिम में शामल की जारी है लेकिन आपकी जो शिकायत हों है मौसूल पोती रहती हैं तो बहराँ आज भी बड़े खास महमाने एक बड़े खास मौसूल के पर आज भी हमने जोंने जोईन कर च१ंने सबसे पहले खौशाम देत कह और खास्तोर पे एडिकेशन सिस्टम के हवाले से पिछले काई प्रोग्राम से में बात हुई है, उसको आज डिसकस करना ज़रूरी है, तो नासरा जएदी साब को हम सबसे परे खुशाम देखेंगे, बहुत शुक्री है नासरा, आप में प्रोग्राम में हमें वग दिया, प को बनाने का मकसद ये था, कि हमारे मुलक में आपने देखा है, बहुत सारी प्राइविट स्कूल एडिकेशन भी काम कर रही हैं, मुक्तरिफ लोग जनका तालुक एडिकेशन के शोबे से हैं, वो अपनी अपनी फील्ड में खिदमत दे रहे हैं, कंसौर्शियम का आइडि के decision makers से मिलें, या colleges के decision makers जो है वो universities के vice chancellor के साथ या कहीं जाकर आप बैटें, और कोई policy making की बात करें, और जब आपके बच्चे metric करके जाते हैं, colleges के अंदर, तो उनको फिर बहतर colleges में जाने के लिए या तो aptitude test की तयारी करनी पड़ रही होती है, and likewise university में भी बिल्कुल ऐसा ही है, तो PAC को बनाने का ultimate objective यही था, कि हम तमाम academicians को पूरे पाकिस्तान में, या खास वर पे सिंद्ध में, कराची में, एक platform पे लेके आएं, जिसमें हम Allah का शुकर है काफियत तक काम्याब भी हुए, as of today we have got around five fifty MOU partners with us, और यकीनन क्योंके volunteer work है, social work है, और जब आप government के जबरदस काम हुआ है, क्योंकि ये हमेशा से gap रहा है, schools के और colleges के बीच में, then universities के बीच में, अक्सर बचों से जब interaction होता है, तो बहुत सारे बचों को नहीं पता होता, कि उनको अपना metric का exam पास करने के बाद, अगला step क्या होगा, कौन से college में जाना होगा, और पिर college की तर से क्या कोई interaction होती है, कोई ऐसी चीज जिस से बच्चों को मदद मिल सके, बहुत सारी क्यूंकि इसके हवाले से queries आती हैं, कि जनाब इसके ओपर कौनची ऐसी committee है, कौनचा सा forum है, जिसके ओपर बात की जाए, तो इसके हवाले से काम हो रहा है? देखे, पहले तो मैं आपको आपको दे दी गई है, जिसके साथ streamline करके, तमाम इदारों को अपना, या तमाम boards को जो काम कर रहे हैं, वो उसको follow करना होता है. हाँ, थोड़ा सा difference या confusion यहाँ पर आती है, कि अगर आप देखें, पाकिस्तान में, जो different streams या systems of education, आपको follow कर रहे हैं, उसमें primarily जातर जो बच उनिवर्स्टी examination board, और अभी हमने recently देखा है, the recent past in 2018 or 19, जियाओदीन युनिवर्स्टी ने एक अपना education board खायम किया है, in the meanwhile, जो एक और system parallel चल रहा है, इनी systems के वो है, आप क्या मदर से का system, तो अक्सर लोग confuse होते हैं, कि हमें हमें कौन से system में जाना चाहिए, अचा कुछ systems ऐसे हैं कि जनके अंदर जो number of students हैं, उनकी percentage कम है, खास सोर पे O levels में, A levels में, क्योंकि वो comparatively थोड़े से expensive है, as compared to other streams, ये बात लेकिन बहुत अच्छी है, कि जो national curriculum आपका है, जिसको government of Pakistan, federal government भी, विफाकी सता पे, और सुबाई सता के ओपर भी follow किया जा रहा है, आप कोई भ अच्छी, अब इसके लावा ये बताईएगा कि और क्या पाकिस्तान academic consortium जो वो काम कर रहा है, education के हवाले से खास तोर पे, जो देखने वाले हैं, उनको जरा इस बारे में बताईगी, अच्छी देखें, पहले तो मैं जिकर करना चाहूंगा, हमारे कुछ M.O.U. partners हैं, जि जितने initiatives हैं, उनके अंदर जो उनकी educational collaborations हैं, उनको P.A.C. help कर रहा होता है, इसके बाद आपने नाम सुना होगा, एक दारा है, Youth Parliament पाकिस्तान के नाम से, तो उसके हवाले से भी हमारी services उनके साथ हैं, इसके बाद डॉक्टर इसा लेबार्टरी के साथ मिलके हम लोग पिछल करके देना, इसके अलावा जो एक endeavor हमने 2018 में शुरू किया, वो था P.A.C. job portal, ठीक है, यह हमने एक अप्लिकेशन डिवेलप करी है, एक system बनाया है, जिसके तहत पूरे कराची के schools, colleges, universities, अपनी jobs को वहां के share करते हैं, और जो लोग employment सीख कर रहे होते हैं, उनको वहां का access हम है, जो एन्वेलिवेंट है हमारा वो है, National Education Summit. चीक है. इसका इनकाद 2019 में भी हुआ इस साल, और उसका भी objective यही है, कि पाकिस्तान एक third world country है, देखे हमें इस बात से agree करना चाहिए, हम एक developing nation है. ठीक है, एक तरकी पजीर मुलक है, और हम लोग कोई बहुत ऐसी state में भी मौ government authorities के दर्मियान जो एक rift पाई जाती है. बहुत आसान होता है यह कहना कि प्राइवेट स्कूल जो है, वो लूट रहे हैं. एक बड़ी general company. बड़ी, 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 बड़ी. Unfortunately, कहने सुनने में बहुत बुरा लगता है, लेकि लोग कहते हैं अपने घर में बैटकर. अ एक लम्हे के लिए God forbid, आप यह imagine करें, कि जी वो नहीं है. ठीक है. तो आपको quality avenues कहां से मिलेंगे? और साथ ही साथ हम private sector को भी यह कहते हैं कि जी आपको अपनी legal compliance का ख्याल रखना चाहिए. अगर आपको कहा गया है कि आपने annually five percent piece बढ़ानी है, तो उससे उपर आप ना करते हैं कि जी आप वहां पर कोई policy जो government देती है, कोई guideline देती है, उसको adopt नहीं किया जाता, इवें यह के court के जो directives है, उनको भी follow नहीं किया जाता. आपकी बात यह से बड़ा hot topic share दिया और I would really like to comment on it. देखें, पहले हमें यह बात को समझना चाहिए. खास दोर पर मैं चाह की, वो किसी हद तक उसके अंदर नाकाम होई, तो जगह मिली के private sector उसके अंदर आए. Same was the case of health as well. अगर आज आखान hospital आप कहां काम कर रहा है और आप उस पर depend करते हैं, एमर्जेंसी में, तो इसलिए कि आपकी government hospital शायद उस level पे नहीं है, जो आपकी expectations है. अच्छा, private schools के education के अंदर, कहीं कहीं उससे कुछ गलतियां ज़रूर ही, कि उनोंने fees को more than five percent increase किया, अच्छा, अगर आप private schools के तौर पे मुझ से पूछें कि जी मैं उनकी भी अगर नुमाइंदगी कर रहा हूं, तो उनकी भी बड़ी legal और बड़ी valid justification है, वो यह है कि जी अगर Supreme Court ये कहता है, कि आप fees को five percent से जादा ना बढ़ाएं, तो मैं कुछ points आपके सामदे रखना चाहता हूँ कि ये, कितने problematic एक argument है, कितना मुश्किल complex ये argument है, कि जी अगर school अपने teachers की तरखा ten percent साला आना नहीं बढ़ाएगा, तो क्या teacher आप क्या job करेगा, बहुत मुश्किल है, को कहाईगा, जी मैं तो five percent increase मेरा गुजारा नहीं है, जितने भी आपके economic parameters हैं, अगर आप पाकिस्तान में level of inflation देख लें, तो वो भ social security है, EOBI है, professional tax है, अगर आप five percent के ओपर अपने school को run करना चाहेंगे, तो वो मकान मालिक जो आपसे हर साल ten percent किराया बढ़ाता है, तो वो उससे match नहीं करता, ये जो equation है, वो imbalance होड़ा है, लेकि कहीं कहीं, नहीं साब बात ये है, कि parents ये complain भी करते हैं, कि जी बहुत सारे हम से फीसिस के साथ साथ जो है, हमसे funds लिये जाते हैं मुक्तलिफ अकात में, मुक्तलिफ जरीयों से, then आजकल तो आपको पता है, private schools के indirect condition भी अगर आपको service देते हैं, रूम में अगर वो लगा होता है, तो उसके भी charges लेते हैं, लेकिन again वो ही कहते हैं, जना वो services भी नहीं मि रहेंगे, तो फिर contempt of court उनके ओपर अगर चार्ज हो रहा है, तो यह सही लेवल हो रहा है, जी. काम कर रहा है, तो पेरेंट्स के पास यह राइट मौजूद है, हमारी आप देखें, कि मनसूब सिदीकी साहब, डिरेक्टर ओफ एजुकेशन में बहुत मुताहरेक हैं, पेरेंट्स जारेक्ली भी अगर कंप्लेंड करें, तो उनका जो डिपार्टमेंट है, वो रिस्कॉ से बहुत कम पैसे देकर आप मिरेकल्स एक्सपेक्ट ना करें, वो आपके ही मुल्क के फ्यूचर के लिए काम कर रहे हैं, आपकी ही फ्यूचर जनरेशन को तग्यार करें. ठीक है, अच्छा, इसमें भी डिविजन हो गया, अब बहुत सारे जो प्राइट स्कॉल्स वाले ह अब एक फर्स्ट एयर में आता है, एक सेकंड एयर में आता है, जो सेकंड और थर्ड वाले वो कहते हैं, जी जो फर्स्ट एयर के अंदर स्कॉल्स मौजूद हैं, जो बड़े ब्रैंड्स बन चुके हैं, ब्रैंड्स बन चुके हैं वो तो अब, तो उनका जो फीसिस का जो scale है वो अलग है हमारा अलग है हम लोग तो survive कर रहे हैं बड़ी मुश्किल से अपना expenditure है उसको control कर पाते हैं उनके पास तो funds इतने उनको मिल जाते हैं कि वो manage कर सकते हम तो somehow नहीं कर सकते ये भी मसला है अब बहुत आपने अच्छी बात की तरफ निशान नहीं किये बिलकुल ऐसा है अगें मैं यही कहूंगा कि parents को realize करना पड़ेगा कि आप अगर किसी शॉप पे भी जाते हैं आपके बिजनस है अच्छा जी बिजनस के definition पहले समझ लेते हैं कोई भी ऐसी activity जो आप profit making के लिए करने हो और government के अधारे आप से उसके ओपर tax बसूल करने हो तो वो business होता है बिलकु ठीक है बिलकु बैसी school भी business है जो लोग करने है और वो income tax देते हैं property tax देते हैं तमाम चीज़े government के साथ बैसी रखी ही है जैसे आप किसी industry से लेते हैं बलकु ठीक है जी नसब जो है इस बार दे रहे हैं और बहुत सारी चीज़े समझने की जरूरत है क्योंकि हम parents का तो मौकफ सामने आ जाता है school की सरफ से एक तो representative हमारे पास नहीं होते बहुत सारे जो इन तमाम चीज़ों को जो है वो डिफेंड कर सकें या इसके पर बात कर सकें वेराल और बहुत सारी चीज़े हैं जिसके पर आभी हमें गुर्टबू कर दी हैं चोड़ी से ब्रेका वक्त थोड़ा ब्रेक के बाद प्रोग्राम एक दफा फिर आपको खुशाम देद कहेंगे ब्रेक पर जाने से पहले गुटगू का सिलसला जाली था हमारे साथ बड़े खास मेहां नियाब पर मौजूद हैं नासर असादी साथ जो के फाउंडर प्रेजिडेंट हैं पाकिस्तान अकेडेमिक कंसोर्शियम कि वो हमारे साथ शो में मौजूद हैं और उन्चे गुटगू को वरी थी ब्रेक पर जाने से पहले प्राविट स्कूल के हवाले से और जिससाना का फैसला अभी आया है कोर्ड की जाने से जिसके ओपर बहुत सारे सावलात हुए भी उसकी बड़ी अच्छी वज़ात उन् साही है जी और दूसरी बात भी आपने जैसे बताया कि वो यकीना बिजनिस कर रहे हैं तो पहले तो उसको ये ना समझा जाए कि बिजनिस करना कोई गलाच चीज है अगर प्राविट सेक्टर उस्टर में आया है तो यकिना कोई ने कोई चीज वो जरूर फाइदा उसका सी कर रहा है तब ही वो इसके अंदर काम जा रहा है तो ये भी ज़रूर है गर्मेंट की रिस्पॉंशिबिलिटी कितनी है अब क्योंके एडुकेशन के अंदर एक बहुत बड़ा ग्याप होगी एक बहुत बड़ा आप समझ लें के जो प्राविट एडुकेशन सिस्टम है व और मुक्तलिफ प्राजेक्स के जरी अप कुछ जगहों पर हमने देखा उट्शोश किया गर्मेंट स्कूल को अपर जाकर जो उनके ऑपर काम हुआ इस तरह करके स्टैंडर्ड अफ एडुकेशन बराबर कर दे ताकि गरीब आदमी के लिए भी जो अफ़ोर नहीं कर सकता ज्यादा फीसिज वो गर्मेंट स्कूल के जरी एडुकेशन को वो हासल कर सके तो अच्छे स्कूल में मिल रही है बहुत अच्छा आपने मेरे खाले के स्जिशन दिया है इसके लावा ये कि पीएसी के प्लैटफॉर्म से हम भी कई एविन्यूस के ओपर जाकर इस स्जिश घाने हम ये कहते हैं कि अगर वही ढ़्सार रुपे आप एक पाईलेट प्रोजेक्ट के तौर पर पबिल시 प्रिवट सेक्टर की पार्टर्शिक से बनाएं और वो ढ़्सार प्रिस्Blue we sanctionred को दें पिर उसमें देखें कि आपको कैसी building में वो फिरहां करते हैं कैसे आथा में आते हैं. मैं आपको बता हूँ, एक लम्हाए फिक्रिया होना चाहिए, गर्रमेंट के एदारों के लिए, कि आखरी बार किसी भी गर्रमेंट स्कूल से, कब मैट्रिक बोर्ड में पोजिशन आई थी. I mean, कि ये तो बहुत एक अजीब सी बात है, आप देखें, और इसका मतलब ये, कि it's high time, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ को मैं ज़रूर एप्रिशेट करूँगा, and this is not a political statement, कि अभी जो इमरान खान साब का रेजीम स्टार्ट हुआ है, उसके अंदर जो चीज़ें हैं, वी आर leadership हमारे हैं, चेंज हुई है, तो हम सब को भी बहुत optimistic और positive हो के सोचना चाहिए, कि आने वाला वक्त जो है, वो पहले से बहतर होगा, लेकिन यकीना उसके अंदर government की बहुत बड़ी जिमेदारी है, and private sector के platform से मैं आपके program में on the record ये बात कह रहा हूँ, कि हमेशा हम जैसे ल तीन साल उसे teacher training के जितने भी program करते हैं, उसमें अपने साथ कोजिश करते हैं कि government के इदारों की नुमाइंदगी को जरूर लें, और हमारे जो events हैं, जो programs हैं, चुके वो sponsored होते हैं, तो हम private sector से, government sector से उसकी कोई participation fees भी नहीं लेते हैं, तो मैं आपको बता हूँ, लेकिन ये स सारी बाते जो हैं, वो आप समझेए कि समंदर में वो कहते हैं, कुजे के मुतरादिफ हैं, बहुत कम हैं, ये सारे के सारे काम जो हैं, वो मैक्रो लेविल के ओपर अगर नहीं होंगे, तो आपके मुलक के अंदर education upliftment नहीं हो सकती हैं, आप मैं बलकुर टीक का, कि जैसे कु बढाया जाए, लेकिन ये जो मिट एर में आते हैं, जो फिर थर्ट एर में आते हैं, और फिर गर्मेंट स्कूल जाते हैं, वो सबसे लो टेर में हैं, जहां पर ये इस किसम की कोई practices नहीं है, तो गर्मेंट को भी आपके खिया में डूज तिंक कि इस तरह का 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 काम करना चाहिए कि ये ओना regular basis चालें, मंतली तो नहीं कर सकते हैं, उनके लिए मुश्किल होगा, लेकिन six months और एक quarter के बाद ये कमज कम, half year ये कोई एक साल के बाद इस तरह का कोई प्लाइन जरूर होना चाहिए, ताकि टीचर भी ग्रूम होगा ना गर्मेंट स्कूल का जो टीचर है, आप उसे जब बात करते हैं तो आपको पता चलता है, वो बहुत पीचे है. मैं आपकी ही बातों से इस बात को मैं अखस कर रहा हूँ कि देखें, एक डॉक्टर जो है, जब तक उसके पास license नहों, वो सर्जन नहीं बन सकता. टीचर के लिए तो आपने कोई criteria नहीं रख कि टीचर ने क्या qualification हाथर कर रहा है, वो तो आपके मुस्तखबिल के जो मैमार हैं, जो आपके बच्चे हैं, उनकी intellectual and moral development, उनकी character building, आपकी nation building, वो टीचर कर रहा है, जिसका आप कोई एहतसाब करने को तयार नहीं है, ना आपने कोई filter लगाया है. अच्छा साथ में आपको बताओं कि प्राइबिट सेक्टर के भी grievances आप देखें, बढ़न हैं वक्त के साथ, गर्मेंट बजाए इसके कि उनको कोई aid दे, किसी किसम की उनको subsidy दे, और उनसे फिर ये कह जी आप अपने फीसों को पांच परसनल पर रोकें, क्योंकि आप जो काम करने हैं, उसके अंद उनकी एक सबसे बड़ी मजबूरी है, अच्छा मैं तो पाकिस्तान Academic Consortium को एक ऐसी बाड़ी समझता हूं कि यहां पर इतने authority उसके पास होनी चाहिए, कि अटलीस जैसे अभी टीचर्स का issue हुआ, कि बहुत सारे टीचर्स को पहले contract के उपर hire कर लिये गया, hire करने के बाद ज जनाब scrutiny करनी चाहिए, अब फिर scrutiny कौन कर रहा है, फिर education department के अंदर चंड लोग है और आपको पता है, नहीं कहना चाहिए, लेकिन सब को मिरे खाल में पता है कि किस तरह स्कूर्टनी होती है और किस तरह फिर लोग filter होते हैं, तो डोंच यू तिंक कि इस तरह की कोई body हो जो पाकिस्तान academic consortium है, एक independent body है, इसको अगर कोई किसी की तरह से कोई pressure नहीं है, कुछ नहीं है, तो खुद elaborate कर ले, जो deserve करता है वो, ले ले चांस. देखें, मेरे खाले, suggestion तो आपने जितने भी दिये हैं, वो बहुत practical हैं, बहुत pragmatic हैं, लेकिन मुझे नहीं पता कि government authorities इस वक्त क्या सोचती हैं, और वो कितना serious है, अपलिफमेंट के लिए, education system की, अगर आप कम्यों के निशान्दे ही करें, या कहां कहां पर आप देखें कि system आपका जो week है, जिसको आपकी रियास्त रन कर रही है, तो मैं आपको बताओं कि आपके तो education minister भी बड़े inconsistent हैं, खास दोर पर I am talking about सिंध की अगर आप बात करें, कि वो कब कौन क्यों चेंज़ रहता है, किसी को मालूम नहीं है, अच्छा, उसके बाद ये कि जो भी लोग ministry में आपके आते हैं, उनके targets क्या हैं, क्या उनका target आपके सूबे के अंदर literacy rate को बढ़ाना है, क्या उनका target private school से खिलाफ action लेना है, अच्छा, as you know कि दो दफ़ा education पे emergency लग चुकी है, यहाँ पर सिंध के अंदर, इससे पहले भी जब मुराद अलीशा ने जब चार्ज लि mileage चाहिए होता है, unfortunately I will not name anyone, any party, but it is a bitter truth, कि जब आपको political mileage चाहिए होता है, तो बहुत बड़े बड़े बेयानात भी दिया जाते हैं, और वक्ती तोर पे चीज़ों को artificially correct किया जाता है, लेकिन जो systematic आपके reforms हैं मो तब आएंगे, एक तो यह कि जब government private sector को किसी काबिर है, मैं आपको बता हूँ, बहुत सारे लोग हैं जो कराची में काम करने हैं, I would like to name Rotary International, एक global NGO है, आप देखें वो आपके भी मैं last week गया वा था, DMC Central में प्रोग्राम हुआ, जहां पे उन्होंने बहुत बड़ी तादाद में books donate करी, अब उन बुक्स को manage करना, उनको सब को सही लोगों तक पहुचाना, libraries को active करना, मेरा ख्याल है कि यह आपकी रियासत का काम है, कोई भी आदमी आपको यह कोई भी इदारा या पीए सी हो, या टी आर सी हो, या और लोगों, वो आपको up to some extent facilitate कर सकते हैं, लेकिन पहले आपको यह भरोसा करना पड़ेगा, कि वो इस education में अगर इतना ज्यादा active है, तो उसकी वज़ाई यह है कि government job deliver करने में कामयाब नहीं हुई, और unfortunately एक बड़ी हमारी बदकिसमती है, जैसे भी हमने बताया कि third world countries हैं, और हमें जब कहीं से हम loan pursue करते हैं, आपको पता है, कि वह हम पे condition रखी जाती है, कि हम अपना GDP का 2% जो और education के उपर करच करें, अभी तक ऐसा है. अचा मुझे ऐसा लगता है कि अब जो आपकी government आई है under the leadership of इमरान खान साहब, जो हमारे current prime minister है, वो active भी है, vibrant भी है, अचा मेरी कोई political affiliation में, मैं clear कर दो, active भी देखा है, उनको vibrant भी देखा है, लेकिन मेरे खाल है कि इनके regime जो भ आया है, it will take time. चीक है. यानि हमें private sector को भी उसकी heat महसूस होती है कहीं कहीं, हमें तक्रीफ भी होती है, लेकिन हमें लगता है कि corrective majors अब लिये जा रहे हैं, यानि हम भी काफी अर्से से इस field के अंदर हमारी family को 40 years से जादा हो गए है, schooling की field में. चीक हमें या idea है कि अब जो systematic reforms आ रहे हैं, वहाँ पर हो सकता है कुछ लोगों को वक्ती तोर पे चीज़ें बुरी लग रही हो, लेकिन हमें ये मालूम है, आप ही देखें कि income tax के जो आपके reforms आए हैं, आपने कहा जी filer हैं, तो इस category में जाएंगे non, चीज़ें पहले भी मौजूद थी, पाकिस्तान मे कावानीन पहले से मौजूद हैं, इंप्लिमेंटेशन का मसला है, कि वो इंप्लिमेंट नहीं हो रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल है कि अगर आप बात करें education sector की, तो parents से घुदारिश करूदा कि आप जरूर एप्रिशेट किया करें private sector को, कि वो आपके बच्चों की तालीम के काम कर रहे हैं, जिस building में वो school run हो रहा है, अगर उस building को school owner rent out कर दे, किसी को, तो मैं आपको बता हूँ कि वो school से जाधा earning देगा, parents को इस तरह भी सोचना चाहिए, हाँ, यहां बर साथ में यह भी देखना पड़ेगा, कि if any institution, be it a school, college or university, अगर वो legal framework से जो आपकी government ने आप को इजाज़त दीवी है, बाहराल आप उससे बाहर नहीं निकल सकते, आपको उसके अंदर रहते वे काम करना है, और private sector के अंदर parents को यह भी appreciate करना चाहिए, कि जहां बात करते हैं, fees बढ़ने की, वहीं बहुत सारे बच्चे scholarships के ओपर भी पढ़ने होते हैं, वहीं बहुत सा सक्टर हैं, चाहिए वो schools हो, colleges हो, universities हो, मेरे खाल है कि वो आपकी economy की growth में भी ऐसे help करने हैं, कि वो बहुत बड़ी तादाद में लोगों को employment देते हैं, बल्कु ठीक है, तो हम लोग जो है, मेरे खाल है, यह हमारा contribution है, उसकी क्योंके acknowledgement government की सता पे नहीं मिलती, तो शायद आ अगर उसको ease मिलेगी, तो यगिनान expansion की तरफ जाएंगे, और education तो खेर बहुत बड़ा एक area है, अब मसला ही कि इतना highly populated पाकिसान जो कंट्री हो चुका है, अब इसमें education की बहुत जादा नीट है, बहुत सारे बच्चे अभी भी स्कूल से बाहर हैं, अब सारे private schools को अगर sector को strengthen नहीं करेंगे, तो फिर government के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा, बड़ा मुश्किल हो जाएगा, अच्छा अब एक और मसला जो है, अब कुछ parents के भी कुछ concern है, जरा उनको भी address कर लेते हैं, वो यह कहता है कि जिना private schools के अंदर एक system ऐसा वज़ा कर दिया गया है, ज नए नए चीज़ें जो इंडिडियूस करवाई जा रही है, इसका मकसद क्या है, इसको किससा एक्ष्पेंगा है? अच्छा देखें, पहले तुम्हें आपको बता हूँ, अगर आप बात करें कि schools अपनी copies को क्यों एक uniform shape में रखता है, उसकी बड़ा ये है कि एक तो बच् नए फीस आप से ले रहा है, वो अपनी जगापे चल रहा है, ये है एक system बनाने वाली बात, दूसरी चीज़ कि अगर आप बात करें कि schools अगर अपनी uniform खुद सेल कर रहा है, तो बाहराल वो किसी हद तक questionable हो सकता है, लेकिन अगर किसी uniform seller से आप prices को compare करें, और वो आपको ल लेना जरूरी है, और ये अच्छी बात है, एक तमाम चीज़ों की वज़ात हो रही है, देखने वाले जो हमारे parents बहुत सारे जो हैं, वो ये सवाल करते भी हैं, और पूछते भी है, तो अच्छा है, इस चीज़ की भी जो हो क्लारिफिकेशन आ गई है, कि किस लिए किया जाता है, और सबसे इंपोर्टन चीज़ है, कि prices जो कीमते होती है, उसका ख्याल रखना जरूरी है, और अगर जैसे अभी नास्थ साब ने फरमाई है, अच्छी बात है, अगर आपको under the one roof, तमाम चीज़ अगर available हैं, courses के लिए भी, क्योंके बड़ा मुश्किल ये भी process हो होता है, बड़ा मुश्किल मरहला पेरिंट्स के लिए होता है, किताबे लेना मारकेट में, पिर एक और बड़ा अब मसला जो आगया है, उससाइटी में, जो बड़ी तेजी से सर उठा रहा है, जिसको अड्रिस करने की जरूरी रहता है, नास्थ साब ये जो बोक्स हैं, जो प्रिंट होकर आ रहे हैं मारकेट में, तो वो जनाब कुछ कौपी आती है, कुछ बाहर की बोक्स है, पारिट्र भी होती है, यहां पे उनको जो प्रिंट करके, उनकी कौलिटी अची नहीं होती, इससे भी फर्क बड़ता है, इन तमाम चीज़ों को भी ख्याल रखना जरूरी होना चाहिए. देखिए मैं आपको बता हूं, इन तमाम चीज़ों का मेरा ख्याल है कि प्राइविट सेक्टर ही ख्याल रख रहा है, क्योंकि गर्मेंट के अंदर तो जो हमने भी इस साल जब नए सेशन स्टार्ट हुआ, तो सुनने में यह खबर आ रही थी, पे भी काफी डिलेज हुए है प्रिंटिंग में, अचा क्योंकि प्राइविट सेक्टर की आप देखें, मश्रूमिंग हुई है, अगर लोगों को वहां से कुछ सहूलत मिल रही है, और बच्चे वहां पे जादा मजीद एन्रोल हो रहे हैं, तो उनकी डिमांड बढ़ लेकिन पेरिंट्स को मैं बस यही चाहूंगा, कि जो हम लोग चीज़ फेस कर रहे होते हैं पूरा दिन, कि एदारों की सेंक्रिटी को, जो स्कूलों की आप कहले जाए सेंक्रिटी है, जो असाज़जा की इज़त है, किसी भी सूरत में अपने बच्चों के सामने कोई ऐसी इस चार्ज कर रहा है, या उसने ये काम कैसे कर दिया, इसके दूर्रस नतायज निकलेंगे. यह आपने बड़ी अच्छी बात की है, कुछ, मैं आपकी बात जाए, वह यहाँ पर आपको कता किलामी की माज़रा दी, बच्चों के मुँझ से सुना है, कि वो टीचर से यह ब मौझूद है कि आप प्रिंसेपल से जाके मिलें, कौन सा स्कूल है जहां पर कोई इंतजामिया नहीं होगी, या अगर बहुत बड़ा स्कूल है, तो सब कुछ आनलाइन अप्लिकेशन पर अविलेबल है, लेकिन अपने बच्चों के सामने टीचर्स के लिए या स्कूल के लिए डिस्रिस्पेक्टफुल जो वर्ड्स हैं, वो नहीं आप इस्तेबाल करें, क्योंकि वही बच्चा जो आज अपने असाद्जा की इज़त नहीं कर रहा, ल्ला ना करे खुदाना खास्ता कल, वो फिर आपकी भी इज़त नहीं करेगा. बल्कु ठीक है, क्योंकि यही उसकी तर्बियत होती है, यही वो जगह जहां जहां उसकी अपर जो है, उसकी कारेक्टर बिल्डिंग के उपर सबसे ज्यादा काम हो रहा होता है, पिरिंट्स कुछ यह कंप्लेन कर रहे होते हैं, कि एक लाक अफ कम्मिनकेशन है, जिसकी वज़ए से प्रॉब्लम्स आ रह देते हैं, अच्छा यह भी देखना जरूरी है, कि हर इनसान की पर्फॉर्मंस इसका ग्राफ उपर नीचे होता रहता है, और स्टूर्ट लाइफ के अंदर तो उसमें ज्यादा फ्लक्शूएशन आती है, लेकिन वह साल के आखर में जब आते हैं, तो उसके लास्ली जो आ एक है जनाब पेरिंट्स, एक है टीचर और एक है स्टूडेंट्स, यह इस ट्राइंगल के अंदर अगर तीनों जो स्टेक होलडर्स हैं, वह आपस में जितना ज्यादा कनेक्टिड रहेंगे, एक नटशल बनाके रहेंगे, उतना ही बच्चा आपका ज्यादा प्रोग्रे आपकर इस टृँन करेंगे, एक है एक नट प्रौटब करेंगे, अवकर यह इस टृट्ब कर आपकर है नो, यह इस टृट फूडर्स लाइन पर नाशिए पलीज लेकि हम बच्चों की कम देंट तो लेके जाते हैं तो लेकि तिचर की बात हो दें सुनी का जाएं। और टीचर की रेस्टर्टट होना इन्म हासल करने लिए भी सब्सक्राइब डीर्व का वीरेक्ट ने किया अपने बच्चों के सामें और कभी उनकी बात सुनी हैं। लेकिन मेरा स्वाल नातिर भाई से लेना समय मतला है कि आप कहा रहे ना कि बच्टे पीसे लेके पड़ रहे है, डेफिनेटी पड़ रहे है आपको पता है एक audit के अंदर उनने एक स्कूल के बारे में जब साफ ने का कि लगता है मुझे मल्चात के बाद जादा आप में स्कूलो की तो मेरा सबाद है कि जो पैसे ये ले रहे हैं उस लेवल की education, उस लेवल की facilities, उस लेवल के crowns उनके पास है नहीं इतने चुटे प्रेमिस में उसकोल की है कोई एक हुदूर अबबा तो हो ना कि कोई खोलने के लिए इतने पैसे ले रहे है उसके पास क्या पैसे नहीं है उसके बास पैसे चार्ज करें तो कोई नब कोई मिनिमर्स स्टैंडर करना चाहिना है वो कौन चैट करेगा ठीक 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 है जी अच्छा है नोने मेरे खाल है कि जो आप पे कॉलर थे बहुत ही वैलिन इनके पॉइंट्स है इनके जो ग्रिवेंसेज है पहले तो ये कि जब हम किसी भी स्कूल को ये कह रहे हैं कि फीसे जादा लेते हैं देखे जादा की हमें एक तारीफ एक ड करता हूं कि फोड़ा सा हिस्टॉरिकल एक फैक्टर में आपके सामने पेश करना चाहूंगा कि भुट्टो साप के दौर में आपको मारू में नेस्ट्राइशन होई थी तो यगिने जो प्राइवेट स्कूल उसक ओपन हो चुके थे वो भी नेस्ट्राइज हो गए ते इस करेंगे मैं को ठीक है ताकि उनके ओपर फीस का बर्डन कम आए ठीक है अच्छा हिस्टॉरिकली क्योंकि हमारे यह जितने लोग मेरे खाले स्कूल रन कर रहे हैं उन में से भी ग्रांट इन एट के बारे में मेरे खाले टू परसंट को मानूम नहीं है अगर आज भी आपकी गर्मेंट वो ग्रांट इन एट को शुरू कर दे तो वो स्कूल जो आपसे महाना पांच हजार रुपे चार्ज कर रहा है मैं आपको एक कागस में लिखके स्टेम लगा कर दे रहता हूँ वो आपसे धाई हजार रुपे चार्ज करेगा अच्छा क्योंकि गर्मेंट की आपको मजबूर किया है कि आप अपने स्कूल को डालना ओइल्स प्राइवेट लिमिट की तरह चलाई है वो एक ग्रैंड है वो एक कमर्शल प्रोड़क्ट आप दे रहें लोगों को ये बजा है कि पेरिंट्स को भी एक सवर अकात हमने देखा है कि प्रॉबलम होती है उस प्रॉबलम इसको समझने की जरूरत है यकिनां कुछ जगाओं पर शिकायत आई जरूर लेकिन इनके भी इताफुजात है उसको समझने की जरूरत है ना सब क्योंकि सारे ही एजुकेशन जितने सेक्टर्स उनको देख रहे हैं सरफ प्राइविट स्कूल की निमांदगी न अगर आदा करनी पड़ेगी या इसी तना अगर और उनका एकस्पेंडीचर बढ़ता जाएगा जैसे कोई कमर्शल इंडस्री होती है कोई इस तना अगर काम होता है तो बिलकुल अगर उस तरस पे अगर उनके पैसे लिये जाएंगे और अगर उनको रिलेक्सेशन नहीं दी जाएगी तो आपको पता है कि हर जागा किसी भी अदारे के अंदर हम देख रहे हैं कि आजकल तो वैसी कॉस्ट कुरटिंग स्टार्ट हो गई है तो इनको अगर कॉस्ट कुरटिंग करना पड़ी तो ये किन किन एरियाज में कर सकते हैं और अगर टीचिचिंग के रुक्सानात बहुत ज्यादा जो है वो आप समय लेके खतरनाक हो सकते हैं इक्जालिफाइड टीचर भी पिर उसकी रेंज मेंग और जाहर है कि अब क्यूंकि जिस सेजी से इंफ्लेशन हो रही है तो एक आम आदमी पर उसका थर पढ़ और टीचर तो वैसी बहुत ज्यादा स्टॉगल कर रहुता है अगर वहां से कॉस्ट करटिंग स्टार्ट कर देंगे तो कॉलिफाइड टीचर जो हो साइड लाइन होना शुरू हो जाएगा बिल्कुल और अवरॉल आप जो सिस्टम जो एडुकेशन सिस्टम में जो कॉलिटी टीचर्स हैं जो आपके फैकल्ट में पूरे पाकिस्तान में प्राइविट सेक्टर जो स्कूल दरन कर रहा है वो आप ही की तरह के इनसान है उनके अपने बच्चे भी किसी स्कूल नहीं पढ़ रहे होंगे तो हमारे भी वही मसायल है जो आपके मसायल है तो इसको पेरेंट्स को थोड़ा सा इन चीजों का आहता करना चाहिए जब हम स्कूल की बात करते हैं तो मैंने देखा है पिछले दो तीन साल से के ऐसा लगता है कि हम सिर्फ क्रिटिसिजम ही करेंगे इसके ओपर या कोई ऐसा टॉपिक है जैसे हम किसी करप्ट अदारे की बात कर रहे हो जब स्कूल के जिकर आता है तो हम य देखते हैं स्पोर्च के होले से खासता रपे बात करते हैं तो बहुत तीजी से स्पोर्च एजटिक हो रहा है शबलूरा है स्पोर्टिंग अक्तिविटी कामुरी जken धुर्वटिक खिया करते थे ऑजकते थेおरिय जो हम इतना इसकूल क तो उनकी जो है आप समच्टिक ल तो इस तरह की जो हल्थी एक्टिविटीज ये भी खत्म होती जा रही है, इसके जमेदारी किसके उपर आइद होती है? देगे मेरे खाल है कि प्राइविट स्कूल्स तो अपना कोई ना कोई रोल प्ले कर रहे हैं, वो स्कूल्स जहां पर दीगर गेम्स या फैसिलिटीज नहीं हैं, वो भी साल में कम असकम एक दो बार क्रिक्ट लीग ज़रूर करा देते हैं, जहां तक बहतर प्राइविट के कोई काम करेंगे, तो उसका रिज़र्ट बहुत बढ़ाएगा और यह टेंपरर नहीं होगा, यानि कोई वन टाइम एक्टिविटी नहीं है कि आपने कोई स्पोर्ट गाला करा दिया, प्रोग्राम करा दिया, इसको ऐस पॉलिसी मैटर होना चाहिए, कि जी गर्मेंट औ और आपके पास बहतर टैलेंट फिल्टर होके लिख लेगा, फिर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ट को या जो आपकी होकी फेडरेशन है, उनको परिशानी नहीं होगी अपना टैलेंट तराश करने में, बिल्कु ठीक है, तो इन चीज़ों के अंदर बहराल हमें एक्सेप्ट जाता है, और वो सारे स्पोर्ट्समें हमारे जो है वो एमबेसिडर्स बन जाते हैं. अच्छा उसकी वज़ाए इनासी साब, क्यूंकि मुझे पता चला एक बहुत मशूर एक स्कूल, प्राविट स्कूल, जो होकी में एक जमाने में बड़ा कांट्रिब्यूट किया करता तब वहां से होकी भी खत्म हो रही है, तो ये एक बड़ा कंशर्ण था भी, जो लास्ट टाइम मैंने लास्ट वीक जो प्रोग्राम किया, उसमें ये बात सामने आई, जो होकी फेडरिशन के लोग थे, उन्होंने बताया कि इतना बड़ा स्कूल, पाकिस्तान के जितने ट होगी को खत्ब कर देते हैं, लेकिर येस, ऑन अ सीरियस नोट, हमें अपने कोमी जो खेल हमाना उसका में ख्याल रखना पड़ेगा, और वो हमारी पहचान है, हमारी आइडिन्टिटी है, उसके अंदर अगर हम वीक होंगे तो मेरे खाल है कि इस इस नोट गुड फॉर अस इस नेशन अस वेल, ठीक है, जी, नास साब, तैंक यू सो वरी मज़, बहुत शुक्री है, आपने अपना वक दिया, और बहुत कुछ चीज़े समझने को मिली हैं, बहुत कुछ पता चला इस बारे में, कि देखें, हमेशा पैरेंट्च के किंसरंट तो सामने आते रहते है हैं, सवलात आते रहते हैं, पूचते रहते हैं, लेकिन ये पहली दफ़ा ऐसा मौकर मिला है, कि कोई प्राइविट सेक्टर से जो उनके किंसरंट थे, जो जिस हवाले से बात करना चाहते थे, उसके उपर बात हो सकी तो, मिरे खिया है, इसमें बहुत सारी बाते हैं, इसक हैं, जिसकी अभी निशानदाई की जा सकती थी, उसके बारे में गुफ्तगू कर सकते हैं, और क्यूंकि जैसे अभी नासर साब भी फर्मा रहा थे, एक बड़ा तबील टॉपिक है, बहुत सारी गुफ्तगू हो सकती है, तो इन्शालला तुबारा नासर साब को सहमत दें प्रोग्राम में एक दफ़ा पेर आपको खुशाम देत कहेंगे, ब्रेक पे जाने से पहले जनाब गुफ्तगू हमारी जारी थी, बड़े हम मौजू के हवाले से बात हो रही थी, प्रविट सिस्टम, एजुकेशन का जो है, स्कूलिंग का सिस्टम, इस हमने बात की, हो रहे थे, और देखने माले बहुत सारे पेगामाद भी बेज रहे थे, सोशल मीडिया के जरी अपसे कुछ दिर पहले मैं पेगामाद देख रहा था, जिसमें इस चीज़ का तथक्रा किया गया था, कि बहुत सारे पेरिंट्स हैं, उनके सबलात हैं, एजुकेशन सिस्ट नागुजीर हो गया, और ऐसे में अगर कोर्ट की तरफ से या कहीं से अगर डिमांड होती है, जनाफ फीसों में कमी की जाए, तो यह कैसे मुम्किन हो सकता है, जहां टेक्सिस की शरा इतनी स्यादा हो, एजुकेशन सिस्टम के उपर जैसा भी बिजली के इस्सेमाल की खास बिजनिस हो, तो फिर वो यकीनां एक्स्पेंशन की तरफ जाएंगे, मतलब यह है कि मज़ीद स्कूलों की तादात में इसाफ़ा कर सकेंगे, उनके लिए मुम्किन होगा, और फिर ज्यादा से ज्यादा जैसा भी बात की जाती है, कि ऐसे बच्चे जो स्कूलों से बाहर ह रही है, अगर माताली मासिल करना चाहें, तो उनके लिए फिर आसानी पैदा की जा सकेंगे, लेकिन यह बहराल जमेदारी हकूमत की है, और सुभाई हकूमते इसमें स्यादा जमेदार हैं, और वो काफी पर उमीद भी नजरा रहा है थे, नई हकूमत आने के बाद वोई सम हमाजते हैं, तो उनकी तरजीहात में यह शामिल है, नई हकूमत की, के एड्यूकेशन के हवाले इस खास طور पर काम किया जाए, और अगर प्राइविट सेक्टर एक्सपेंशन की तरफ जा रहा है, और अगर इसम्यारी तालीम मिल रही है, तो यकिन उनको असानी फराम की ज जिसकी वज़े से बहुत सारी जो बाते आपकी जो हैं, यकिन आना आप तक पहुंच जाती हैं, जो आप जानना चाहते हैं, खबरों के आवाले से बात हो रही थी थी ना, आपको चाम खबरे हैं, उसको भी चांद एक डिसकस कर लेंगे, उसके बात महमान हमारी यहां पर आप से कोई देर बात हमारे साथ होंगी, और आज जो हमारा मौशू है वो डाइट और निट्रिशन के अवाले से, ये एक बड़ा सीरियस कंसरन है, पिछले कई प्रोग्राम्स में डॉक्टर्स यहां पर हमारे साथ मौजूद रहे हैं, और इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि बहुत सारी जो बीमारियां हम जिसका इस वक्ट शिकार हैं, उसकी एक बड़ी वज़ा ये है कि हम अपनी तुखरा का ख्यालन नहीं रखते और जो चीजस हम खा रहे हैं, उसके बारे में भी हमें इल्म नहीं होता कि इसके अंदर कितनी कैलरीज होती हैं, जिसकी वज़ जिसम मुटापे का शिकार होते हैं और मुटापे के बाइस फिर बहुत सारी दीगर विमारियां हैं जो हमें लाग हो जाती हैं और ट्रीटमेंट के हवाले से बात होती है, लेकि आज इसके बड़ा एक आहम टॉपिक बन चुका है, इसको किससे नहीं कम किया जाए, कौन बात होती रही थी, वो फॉरन फंडिंग केस के हवाले से जो इस वक्ट कमिशन के अंदर जारी है, अब आप अपॉजिशन ये डिमांड करी ये इसको किसन के बात हो सकती है, और चंद एक जगा पर ये भी बात की जारी है, कि पार्टी जो हो कल अदम हो सकती है, फॉर्मर अपॉजिशन कमिशनर जो हो इस हावाले से बात कर रहे थे, कि इस टीवी प्रोग्राम के अंदर सुना, तो ये चनाब बड़ा एक आहम केस जो आप बनता जा रहा है, और आपॉजिशन खास सौट पर बड़ी पुरूमीद नजर आ रही है, और वही चाती है कि केस की जो डे-टू-टे बेसिस के उपर जैसे अकरम दुरानी साब बात कर रहे थे, कि जो वो इसकी हीरिंग होनी चाहिए, फैसला जल्दस चल्द सामने आना चाहिए, ताकि जो वो किसी नतीजे तक पहुंच चाके, और हकुमत के खिलाफ जो अब तक उनकी कोशशे रही हैं, जैसे जैसे हम देख रहे थे, कि प्रीवियस टू मन्स के अंदर बठी जबर्दस आक्लिटी रही है, बलकर लास्ट मन तो मांक्ट के अंदर एक बठी जबर्दस आक्लिटी आई है, इस्टॉक मांकिट में खास रूर। اور بڑی تیزی سے ہم دیکھ رہے تھے کہ جو سائکلوجیکل بیریئر سے مارکٹ اس کو توڑتی ہوئی جو وہ اوپر کی طرف جا رہی تھی لیکن ایک خبر آنے کے بعد خاص طور پر جو مارکٹ میں ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ ایکٹیوٹی جو اس کے اندر سلوڈ آن آ گیا ساڑھے نو سو پوائنٹ کے قریب جو مارکٹ جو وہ یوز کر گئی تھی اور وجہ یہی ہے کہ بڑی تیزی سے جو خریدار مارکٹ میں تھے جو خریداری کر رہے تھے اب وہ مال بیچنے کے اوپر جو وہ مجبور ہے اس کی وجہ یہ ہوتی ہے جناب شیرز کو خاص طور پر ہم کہہتے ہیں کہ وہ شیرز بیچنے پر اس لیے مجبور ہو گئی ہے کیونکہ اب پولٹیکل انسرٹینٹی زیادہ ہو گئی ہے اب دوبارہ سے ایک نئی بحث کا جو اب آغاز ہو گیا ہے کہ اگر فیصلہ حکومت کے خلاف آتا ہے تو پھر حکومت کی پوزیشن کیا رہے گی کیونکہ اس سے پہلے ماضی قریب میں ایسا ہو چکا ہے کہ جناب ایک فیصلہ سابق وزیراعظم کے خلاف آیا تو پھر حکومت اس پر برائے راست متاثر ہوئی اور پھر اس کے اثرات سٹاک مارکٹ پر آنا شروع ہو گئے تو بڑی دیر کے بعد کانفیڈنس جو ہے وہ ہمیں نظر آیا تھا بلڈ ہوتا با انویسٹر مارکٹ کی طرف واپس آ رہے تھے لیکن اس خبر کے بعد اور اب کیونکہ فورن فنڈنگ کے حوالے سے بات دوبارہ سے شروع ہو گئی ہے کہ اس کا اگر نتیجہ حکومت کے خلاف آئے گا تو یقیناً پھر حکومت اس سے متاثر ہو سکتی اور اسی منا پر ہم نے دیکھا کہ مارکٹ کے اندر بڑی تیزی سے گراب اٹھانا شروع ہو گئی تھی تو بہرحال یہ ایک بڑا اہم موضوع تھا جس کے اوپر بات کرنا ضروری تھی خبریں اور بھی ہیں جس کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے اور چھوٹے سے بریک کی طرف جائیں گے اور بریک کے بعد مہمان ہمیں جوائن کر لیں گے پھر انشاء ہماری گفتگو رہے گی آج کے موضوع کے حوالے سے جس کا بھی میں نے تذکرہ کیا تک جلدی سے ایک بریک لیں گے بریک کے بعد واپس آئیں گے آپ دیکھتے رہے ہیں گوڈ مارننگ کراچی Welcome back once again آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گوڈ مارننگ کراچی بریک پہ جانے سے پہلے جی بڑے امپورٹن ٹاپک ہے اس کے پر ہماری ڈسکشن جاری تھی اور اس سے پہلے میں نے آپ کے سامنے یہ ارز کیا کہ بڑی خاص مہمان آج اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اور بہت ساری بیماریوں کے حوالے سے پچھلے کئی پروگرامز میں ہماری گفتگو ہوتی رہی ہے جس میں یہ بات ہم خاص طور پر ڈسکس کرتے رہے ہیں کہ بہت ساری بیماریوں کا تعلق براہ راست مٹاپس ہے وبیسٹی جس کو ہم کہتے ہیں اور کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ ہمیں اپنی ڈائیٹ کا خیال کس طرح رکھنا ہے کیا چیز ہمیں کنسوم کرنی چاہیے کون سی چیزیں ہیں جس کو آوائیڈ کرنے کی ضرورت ہے اسی حوالے سے آج خاص طور پر پروگرامیں گفتگو کریں گے بڑی خاص مہمان لاہور سے ہمارے لیے آج اس گڑ مورننگ کراچی میں تقشیف لائی ہیں تو ان کو سب سے پہلے خوش آمدیت کہیں گے اور ان کو اب مختلف چینلز پہ دیکھتے رہتے ہیں بہت اچھی باتیں کرتی ہیں ڈائیٹ کے حوالے سے نیوٹریشن کے حوالے سے خاص طور پر اس وقت کراچی میں موجود ہیں بہت سارے اس وقت بڑی بڑی انٹیٹیز ہیں ایسے جن کے ساتھ جو ہے آپ کے لیکچرز جو ہیں اس وقت سکیچول ہیں اسکولز میں کالجز میں یونیورسٹیز میں ہر جگہ جا کے ڈائیٹ اور نیوٹریشن کے اوپر آوینس پروگرامز بھی کر رہی ہیں جب آپ جیسے اچھے خوبصورت لوگ ہوتے ہیں تو بہت بھی اچھے ہو جاتا ہے بہت خوبصورت ہو جاتا ہے اچھا جبیریہ سب سے زیادہ کوسشن جو پوچھا جاتا ہے ہر جگہ ایک تو ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ آپ تو خر مرشاللہ لہور سے ہمارے جو دوست دیکھتے ہیں پروگرام جو کالز کرتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ہمارے لیے سب سے مشکل کام ہوتا ہے اپنی ڈائیٹ کو کنٹرول کرنا اور کیالوریز کے بارے میں زیادہ وینیس نہیں ہے سب سے پہلے تو اس کی امپورٹنچ کے بارے میں بتائیے کہ جو ہماری ایٹنگ ہابیٹس ہیں اور وہ ہمیں لے جا رہی ہیں اس کو کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں پاکستان جو ہے وہ مٹاپے میں عالمی نمبر پہ نائنس نمبر پہ ہے اس کے ساتھی ساتھ اگر دیکھا جائے تو اگر گلوبلی اگر ایک ویو کیا جائے تو اس میں جو جنگ فوڈ ہے اس کے علاوہ جو کھانے کے ساتھ کاربونیٹی ڈرنگ کا استعمال ہے دیکھیں جہاں پہ آپ کاربونیٹ ڈرنگ لے رہے آپ نامل روم تمپیچر وارٹ لے لیں نیم گرم پانی لے لیں تاکہ ان کے ساتھ اگر باہر سے کنزوم کر لیا ہے اور وہ برناوٹ بھی ساتھ ساتھ ہو کیونکہ آپ کی باڈی کا میٹابولیزم آپ کی ڈیزیز ریزیسٹن کنٹرول اس کے ساتھ سیٹل ڈاؤن کرتا ہے پھر سیکلوجکل اشیوز بھی ہیں کہ کچھ وہ لوگ جو کہ انزائیٹی اور دپریشن میں بہت زیادہ میٹھا یا نمکین کھاتے ہیں جس کی وجہ سے وہ ڈیفرن بیماریوں میں آجاتے ہیں پر اگر اس کو آل اوبر دیکھا جائے کہ یہ جو خوراک ہے اور یہ جو کھانا پینے اس کے بگرر ایک انسان زندہ بھی نہیں رہ سکتا اور فود is like a fuel فود is for the interacting with the people or socializing فود ہمارے لیے ایک موقع ہمیں دیا جاتا ہے to entertain ourself پر ایٹنگ رائٹ is too important ایٹنگ رائٹ یہ ہماری ضرورت ہے ہماری نیسیسٹی ہے پر یہاں پہ ایک چیز آتی ہے کہ افورڈیبیلیٹی کہ سوشو اکنومک گروپ کیا ہے ایک خاندان ہے ان کی جو مطلب نورمل ایوریج انگم ہے وہ ٹوینٹی تھاؤزن ہے اور ایک جو ایک مطلب سیکنگ اگر دیکھا جائے ہائی سوشو اکنومک لیول تو وہاں پہ ٹو لیکی ہے بٹ مور پابیبلی انسان جتنا لیوش ہوتا ہے وہ فینسی چیزیں کھا رہوتا ہے پر اس کے باوجود بھی وہ کئی بیماریوں میں ہوتا ہے تو ایٹس لیک دیٹ کہ آپ یہ دیکھیں کہ پھر بھی جو ہیومن سائنس ہے یا جو نیوٹریشنل سائنس ہے وہ یہ کہتی ہے کہ پورشن سائز کنٹرول رکھیں کوالٹی فورڈ کنزیوم کریں بہت چاولوں کی پلیٹ بھری ہوئی اور بہت سے آپ اس پہ ڈال کے اگر کھا رہے ہیں دوزن مین کہ آپ کا پیٹ ہی آپ اپنا بھر ہیں تھوڑی غزہ لے فل آف کیلریز لے وہ لے جو آپ کو تبینائی بھرکرار یعنی آپ کی وڈی کی انرجیز مینٹین رکھے وہ لوگ جو کہ ملٹیپل ٹاسکرز ہیں لائک تو سائی دیٹ وہ دیفرن اپنے لائف ان کے دیفرن شورٹ ٹرم گولز ہیں لانگ ٹرم گولز ہیں ہیلتھ گولز ہیں کسی نے وزن بھڑا اور کسی نے کم کرنا ہے تو اس کے لیے ان کو فرسٹ و فال اسیسمنٹ آف نیوٹریشنل سٹیٹس اپنے آپ کو اسیس کیا جائے یہاں پہ ہمیں جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں چاہے وہ مرضی مستقبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں فرسٹ و فال وہ اپنی سیل فیلویشن کرے ان کا نیل کلر کیا ہے ان کی آئیز کا کلر کیا ہے ان کی سکن پہ کوئی پیگمنٹیشن تو نہیں ہے کوئی فوڈ کسی کو کوئی فوڈ کھا کھا ان کو الرجی تو نہیں ہو جاتی وکی وقت کی تیزی کے ساتھ اور لوگوں کی ہائیلی پوپولیشن جو اسٹائم کراچی اسلام آباد لہار میں ہے تو اس کی وجہ سے لوگوں کو جو ملک ہو گیا دودھ ہو گیا یا اس کے علاوہ کچھ ایسی چیزیں مرگی ہو گئی ایڈلٹریشن یعنی ملاوٹ بہت زیادہ ہے اور آل اوور گلوبلی ہے لوگ چیز بیچتے ہیں اور جو کھانے والا اور استعمال کرنے والا اس کے علم میں نہیں ہوتا کہ کس قسم کو آئل اور گھی میں بنایا گیا ہے ملکہ ٹھیک ہے سپیسی فکیلی اندسٹریٹ فوڈ جو کہ آئل ہی چینج نہیں کرتے جو کہ رینسیڈ ہوتا پھر کہتے ہیں کہ why there are so many cancer patients اور ٹھیک ہے آپ دیکھیں بیماری ہر غریب اور امیر کے لیے سیم ہوتی ہے اور اس کو جو بیئر آپ کرنے کے لیے پرابلم ہے وہ آپ کے آپ کی اپنی باڈی کے لیے ہوتی ہے سو پاکستان میں اگر ہم نے پبلک نیوٹریشنل اویرنس کے لیے کوئی میسیج دلیور کرنا ہو تو اس میں نمبر ایک کہ ہری سبزیوں کا استعمال کریں سب سے زیادہ آپ پھلوں کا استعمال کریں بریک فاسٹ پروپر کریں لنچ آپ بلکل درمیانہ کریں اس میں کچھی سبزیوں اور پھل رکھیں اور ساتھی ساتھ جو آپ کا ڈینر ہے اس کے بہت ضروری ہے جو آپ کا کہتے ہیں کھانا بروقت کھائیں بلکو ٹھیک ہے جیسے آپ کو پتہ ہے کہ کھانا بروقت کھانے کا سلتے پھرتے نہیں کیونکہ دیکھیں there is some communities دیکھیں کچھ لوگ تو اس پروفیشن میں جن کا survival اس کے ساتھ ہیں وہ extreme fitness freak ہیں اور انہوں نے موڈلین ہے ساتھ پر جو لوگ businessmen ہیں they have big bellies and having this and that but ان کے لئے بھی ہے کہ جہاں پہ صحت ہے وہاں پہ سب کچھ جب آپ کی بوڈی پہ فیٹ نہیں ہوگا آپ لائف میں اچھی طرح سے perform کر سکیں گے آپ اچھے ڈیسین میکر ہو سکیں گے اور لائف میں آپ بہت اچھی طرح سے grow up کر سکتے ہیں کیونکہ جہاں پہ آپ کی health ہے وہ پہ آپ کا future ہے اور فیوچر ہے تو پتہ جو بچے ہیں اور بچوں کو میں نے یہ میری پرسنل observation ہے میں بہت جگہوں پہ لوگوں کو وینس تو دی پر میں نے وہ چیز دیکھی کہ یہ اچھا mess in a way society کے ہر جگہ پہ ڈرگز اور کھول اور بہت سی چیز ہر جو کیا ہے جو کیا ہیلی نیوٹریشن ہے اور اگر ایک یا دو وقت کھانا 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 سفید چینی سفید نمک اور سفید چینی چیز سفید چینی سفید چینی کیونکہ کھر ریپلیس سوالت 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 پینک سوالت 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 آپ اس ریپلیس چینی روٹی کھانی ملٹی گرین ملٹی ملٹی جو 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 ایک کھانٹی کا پی پروٹین بھی پورا ہو جائے तो ये जो rich sausage होती हैं लोग इसकी तरफ जाते हैं और खास्तार पर गोश्ट की तरफ और बड़े का गोश्ट ज्यादा इस्तिमाल किया जाता है और इतना frequently इस्तिमाल होने लगा है कि Monday से लेके then Sunday तक गोश्ट ही पका रहा है ये जो एक perception इसको कैसे चेंज किया जाए ये भी जवेरिया से पूचेंगे और सास्ता जो आपके परगामात आ रहे हैं वो भी हमें मिल रहा है उसके उपर भी जवेरिया से question करेंगे कि जो कैलरीज बहुत ज़ादा इंटेक होती है बहुत ज़ादा कैलरीज कंशूम करते हैं और इसको बर्न नहीं करते हैं इसके क्या नुकसाना थैंगे ये भी पूचेंगे अब ये बताएं परसेप्शन कैसे चेंज किया जाए परसेप्शन देखिए ये जो खौरा कहना इस लाइक स्टाइल और लाइफस्टाइल में आपकी सेवन्टी परसेंट डाइट थर्टी परसेंट आपकी एक्सरसाइज है आप बहुत अच्छा काते हैं आप अच्छी जिंदीगी गुजार रहें आप अच्छे लोगों में अच्छे ले ये पर आप फिजिकल अक्टिविटी जब नहीं कर रहें एवन ठीक आपके पास आपको जिम ने जोइन किया वर सम्थिंग ये आप वाक कर लें आप अपने फीमेल्स तरी थरी केज़ी के एवन डंब्स लाइए और किसी अच्छे से ट्रेनर से कुछ दिन के लिए ट्रेनिंग ले और उसके बाद उसको कॉंटीनियू करें योगा इस दा गुड एक्सराइज अब सिचोशन कुछ ऐसी होती है कि जो एक्सराइज आपकी बॉड़ी टोनिंग के लिए आपकी बॉड़ी को शेपप पे लेके आती है पर जो खुराक है वो भी बहुत अ कि उसने बॉड़ी को आपकी क्योंकि देखें जब आप एक इंसान जब अंडर वेट होता ना तब भी बहुत बिमारियों में आता है और ओवर वेट होना भी एक बिमारी है मतब जिसको ग्लोबली और ओल-वर मैलनुट्रिशन का जाता है याई एक्सेसिव एंड डेफिश आप कहीं से भी किसी भी साइट से फॉम अच्छा जा आपको बता चलेगा यू आपको बता होता है कि आप अपर वेट है अधर वेट है तो इसके बाद नेक्स एवैलुशन लाएं अपनी फिजिकल एग्जैमिनेशन करें आपकी स्किन पर कोई रैश तो नहीं आपको फू प्लस में आप उसको मंदली चेक अप करें क्योंकि आपको कुछ नहीं पता कि आप कभी कोई चीज एक्सेसिव यूज कर जाते हैं और वो आपकी बॉडी में फ्लक्टुएशन करते हैं अच्छा ये जवरी आपने बाद बात बताई है हमारे लोग एक तो घबराते भी बह है उनको तो फिर्स फॉल वो लिवर टेस्ट करवाना चाहिए कही उनको ये ना हो कि उनको पता ही ना हो कि उनका यूरन और आइस कलर पेल है पर उसके बावजूद वो इसको ट्रीट नहीं करें और वो कहीं लिवर फेलियर की तरफ चला जादा है तो वो आप देखिए इन यह है कि इनसान अट लीस्ट फाइटर है उमीद खतमनी करनी चाहिए इनके साथ मतब शौकत खाना में अससिस्टिं परफेसर अभी काम करी हो तो टी पी और और एंजी फीट कंसल्टन जिनकी रिपोर्ट पे लिखा होता है फोर मंस लेफ फाइव मंस लेफट इट इस एक जो इनसान है इनकेस आपको बिमारी आ भी गई है तो यू यू शुड हैवा स्ट्रॉंग विल पावर और गुड लाइफ स्टाइब दो चीज़ें आपको आपकी जिंदगी बढ़ा सकती है आपको बिमारी से बचा सकती है पर इनिशल स्टेज पर यू है तो टेक्ड़ प वहां बहुत मुश्किल होता है डॉक्टर्स के लिए बे एंडिल करना तो यहींद है टेस्ट होते हैं सब करवाते रहने चाहिए बल्के फ्रीक्वेंटली कर्वाने चाहिए जब यह पूरी दुनिया में यह बड़ी कॉमन प्राक्टिस है बड़ी टेस्ट करवाते हैं इम एक मॉनिटर रखें सेल्फ मॉनिटरिंग करें और आपको जरूरत नहीं पहले आप सेल्फ मॉनिटरिंग करेंगे दन यू के इन गो थूरू विद द पीपल के आईदर कोई इसमें प्राब्लम तो नहीं है क्योंकि इन केस कोई ऐसी चीज के आपको सड़नली आप किसे भी चीज में प्राब्लम में आते हैं तो फिर एक तम से जो उसकी डाइटरी मॉडिफिकेशन है या फिर उसके साथ साथ आपकी जो मैडिकेशन हैं उसको आप कॉप अप नहीं कर पाते तो उसके लिए इंस्टेंटली आपको पता है आप कभी भी किसी भी कोई एमर्जंसी में जाएगा तो उसको सीरोइट दे दिये जाते हैं और एक दम सुला दिया जाता है जो के दुबारा से वो ट्रिगर अप हो जाती है सो हमें जरूरत इस चीज की है कि जो जो जनल नूटिशनल अवेरनेस है दो तीन चीजों में इहतियात करें इटिंग आउट जरूर करें पर चीजेगह से खाना कुंजूम करें ठीक है खाने पर पैसे अच्छी जगह पर खाना कुंजूम करें क्या आपको पता होगा घर पर जो खवातीन एं खाना बनाती है उनके लिए मैसेज़ है कि अपना ओयल जो है जिसमें डीब फ्राइं कर रही है उसको हर फॉर्टी टू आ और वो बच्चों के ब्रेन डेमज कर रही है, एक हम जैसे लोगों के जो फीमेल है, उनके हॉर्मोन सिस्टेम, आपको पता है, पुरे पाकिस्तान में, पॉलिसिस्टीक ओवेरियन सिर्म इंडार्म इस एक अनिफिंग, एवरी से कि फीमेल इस आप पूछो तो पता करो, तो हम लोग जो है टेस्ट होते हैं, तो आपको पता है, थायरोइट के, टी-फोर, टी-थ्री, यानि हाइपो या हाइपर थायरोडिजम में, जिए, जिए, आप ये देखें के जिस चाम आप फीमेल को, फीमेल आर टू नेशन बिल्डर्स, खवातीन सम्माएं होती हैं, और मा जिए भी डबे वाले जूस या डबे वाला दूद वो सिरफ एक रंग वाला मुशरुम होता है, एनरजी रिंक में कोई运गा नही वो अपने आपको अर्टिफिशल करते हैं कि कलरेंट्स में जा रहे हैं जो के बिल्कुल अर्टिफिशल और वो भी कैंसरोंने का बाइप हांफुल एंग साथी तो आप अगर एक ही चीज को अगें अगें लेगते हैं तो इस लेकर स्लोव पॉजन सेम यहां पर एक और चीज को ओट करना चाहूंगी के वो लोग जो के आर्टिफिशल स्वीटनर्स पर हैं डाबटिक हैं वो अपना बिकास जाबटीज इस नॉट इस इस अ मैंजीरियल थीग आप उसको ब्राउंस के साथ ब्रैंस के साथ उसको मैंज करेंगें ड़न मीन या इस नॉट पर एक अपने युट ब्रैंस करने या तो आप थोड़ी सी शकर या है अई ड़न आप इस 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 वेर्ड फाइन नाइस क्यूंक एच आप ने इस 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 बेर आप एक उड़ मिल्ख टी लेने लेने सिंपल विदाव अगर शूगर आपने यूस कर नहीं तो करें आप उस लेवल की उस काटेगरी की बात करें जो अफोर्ड कर सकते हैं. मैं बात कर यु जनल पबिलिकी कि आप उस तरह भी कर सकते हैं क्योंकि हमारी बॉड़ी को शुगर की जुरुरत है. अगर हमें शुगर मिलना बंद हो जाती है, तो हम लोग काम ही नहीं कर सकते हैं, तो आप शुगर लें, आप उसको मैनेज करें, हैं लोग शुगर लेवल बिलकुल लाओने दें, अपने पास मिथा जुरूर रखें, कोई भी डिजीस है, उसकी मैनेजमेंट करें, क्योंकि ज हो जाती है, कुछ चीज़ें वो खा सकता है, तो आपको परस्नली पहले अपना पता होना चाहिए, कि आपका इवन पेट निकलाव है, आपकी बॉड़ी के साइट है, जिसको क्योंकि इनसान अपने आपको सबसे बिदिन जाता है, और आपको पता होता है, तो सब फस्ट आ मेरे पास वो लोग भी आया है, जिनका LFT में उनके जो एंजाइम्स हैं, एक्स्ट्रीम हाइप चले दे, जो के इसलाइक अपना भी हैपटेटिस E और A, बट हमेशा जब रिजन पूछी जाती है, तो वो A की चीज की कॉन्ट, देखें हर चीज, चीया सीट के फायदे हैं, जो हैं कि अपको पता है, फ्लैक सीड के बीच ओमेगा थी पाया जाते हैं, अपके सीट ग्रुप में भी है, सनफ्लावर सीट के अपने बेनेफिट्स हैं, आप सीट काई पर आप किसी चीज को फुल कॉंटिनु ना करें, आप फाइव तू सेवन डें एक दिन शोड़के कि अपने देखें, हर चीज की तासीर है, यह नहीं कि किसी ने किया दिया कि फिग्स, फिग्स फिग्स बड़ी नाइस फोड़ा जाता है, जिसमें एस्ट्रजिन बहुत ज्यादा फॉम हो जाता है, अगर वो मेल कंसूम करना शूरू कर ले तो उनके लिए तो नुक्सान द करें, जैसे मेठी दाना होते हैं, पर कुछ चीजें हुमन बॉडी नैचरल प्रॉसस करते है, प्रॉस करते है, सेकंड़ी खुराक हमारे पास ऐजा, आप ही कह सकते है, हमारी नेक्स प्रॉड़क्ट होती है, हम जब अपनी बॉड़ी से वो चीज नहीं ले पाते, यानि ए बॉड़ी से तो जा खुरे से णो the supplements तो deve सिए जॉड़ी में बॉड़क्ट है एवन चोटा बच्चा है जैसे glucose intolerance है या लैक्तोज इंटर इंटर ओल्रांट मी ने लिट से लरजी ओ गई तो आच्छा वो यह दो वक्त में होती है एक पहले पहले हम मैं जीरो तु उछ सिक कोई 20 साल की बात कहें के डूद और नहीं और भल और सबजीयां खाके मेरी चाल हो जाओँ का पहले 20 साल की नेक्स 20 यज रो तो हीप आपने पहले 10 साल यू कहा थो आपने कितना योगर्ट लिया आपने कितना रौ आम उक़न viele Scripture controller!!!!!!!! तो मेरा यह मानना है कि खुराक को सही मानों में पकायने का मैथड आपको पता होना चाहिए आपको जिस चीज में जिस यूटेंसिल में बन रहा है वो क्लीन और हल्दी होनी चाहिए बाहर का खाना जो है इवन चाही क्यों नहीं है तो आप उस जगह से कंजियों करें जिसका को इतना आइडिया के दे कान में डा गुड क्वालिटी फूद इस फाइन अधर वाइस फूड इस फूर शुड इस फूर एफर एवर्यटिंग बट फॉर्स्ट प्रायर और उन सेल्फ कि जब आपने आप से प्यार करेंगे अपना ख्यार रखें के तो लोग भी आप से प कामन हो गया है कि मैं अब देखाँ कि फैमिली इस फूर बहुत जादा डिपेंडेंट हो गया है उन अगिट बच्चों को दे खाने के लिए दो कि ठीक है चले आगे योगट के अभी आपने बात कि लिए मैं आपको बताती हूं स्कूल लंच बॉक्स पर मैंने आप अब बाकी सब में एक मैं आम तेलिए उदा क्या होता क्या है एक चोटा सा वो टिकिक पैट बिसकिट देर जाव बन और सम्थिं लाग दिस अधर वन अ कलरेंट जूस रंग वाला जो जो पह यह अब बच्चा है उसने पढ़ना है उसकी फिजिकल उसने भागना दौर ना उसको आप देख आ रहे हैं मदर्स आर टू कमर्शिलाइज नाओदेज आप नंबर वान के यू अर्दा यंग मदर वागन तू फिर भी ठीक है पर बच्चे की नूट्रिशन चाहे वो अपनी यूनिवस्टी तक चला जाता है वो उसकी मा की पूरी एक रिस्पॉंसिबिल चाहिँ चाहिँड डियाबसिटी में की से में तू सेथाइड यारा साल के बच्चा अगर इन्सुलीन पर रहे है वो इससाचा मतब डिजस्टर फॉर फूटर बिल्कॉल के बच्चों को मतब लौहर बे तू इसिज़ का हूज अ हर दूसरा थीसरा बच्चा है वाइब इस माई परशान है कि यह चुपके भी खाता है और यह वो डिफरेंट ड्रिंक्स जो है उसको मंग बाता है खाने के साथ जंग पूट के साथ रिंक से इस्तमाल है सो बच्चों को आदर डालें कि घर का बनावा मज़े का खाना अची तरह प्रिजेंट किया जाए इवन नगिट्स आपने देने है तो आप वेजेटेबल नगिट्स दे खाने को जितना कलर फुल करके उनको प्रिजेंट किया जाए तिस चू फाइं और बच्चे का इवन लं को एट आर्स तक उसको सोक अप करते हैं ताकि उसकी फुल न्यूट्रिंस उसमें आ जाए इट्स नॉट लाइक तक हम फल तो में मतब कुछ मिनिट्स में हम एक बाल भी का लेते हैं पर उस फल की तासीर फल या पिर सबजी या पिर ग्रीन, रेड, येलो डीटॉक्स वाट होता है, पहुत होता है, ब्लुकोस लेवल, या लो या बढ़ जाना वह भी आपके ब्लूड में, ब्लूड की पुरिकेशन उतनी ही इंपॉर्टन जितना हमारा सास लेला ज़ूरी है और वो अच्छे ग्रीन इंभार्मेंट में, तो ये बड़े काम की बात, जावेरिया न सारी जितनी भी प्रॉब्लम्स हमें आरी होती हैं, हमारे बलड की वज़े से होती है, एक तो सर्कुलेशन उसकी ठीक होना बहुत ज़रूरी है, सबसे पहले तो हम यह बताते हैं, कि इसकी सर्कुलेशन को आपने ठीक करना है, जब यह बता है, यह कैसे ठीक हो सकती है, बलड स पर आप ने हमेशा देखिए, if you have 10 tasks in the day, you have to do it. I know के कराची lifestyle is too fast and people to do, people at so many stages have done with so many things, this and that. They are socialized too, they have to attend so many things. Blood circulation कुछ इस्तरा से है के जहां पर आप थोड़ा सा upset, nervous, late or something हुए, देखिए, हर चीज़ अपने वक्त पे होती है, ना वक्त से पहले होती है, ना वक्त में बाद में होती है, भराक का कुछ ऐसा तालुक है के वो लोग जो के फुल ट्रैवल में रहते हैं या जिन्होंने डिफरेंट जगें टेन करनी होती है, आपने पास कुछ ना कुछ आने में इन्वाल्व होंगे, इट टेक्स यू तो दा प्लेयर, और फिर भी मतलब मेरा यही मानना है कि आप जो खुराक है उसको फिर भी आपना जो आपका क्लींजिंग प्रॉसस है, ब्लट क्लींजिंग प्रॉसस है, इसको कर्या उन रखें, क्योंकि आप इस चीज़ ज अपने आपको अपनी बॉड़ी को आपने फिर्स फॉल देखना है, इस चीज़ को अपने काउंट पे परसनल काउंट पे रखने और फिर्स फॉल जब आप आप जब सोने लगते हैं, आप आप जसे फून साइप पर रखें पूरी एक तो लें, इसकी चीज़ आपको पता कुलाचिकल फेक्टर आप जाते हैं, काई लोगों को दे दे बिस्फेस्टो में आपको बाइब एक बात रुपे नाओं पर एक एक इंसान के पास कितने भी अरब रुपे नांओ पर ऑगर उसके पास एक पास अची हेल्थ नहीं है तो हीज नहीं है और आप जापका सीज और यही आपकी वेल्थ भी है. अब जबिर एक बड़ा कॉश्चिन है, वो हर जगा किया जाता है, आपसे भी होता होगा, कि यार यह मिठी चीज कोई एक है, या मिठाई है, या कोई भी चीज है. एक बारी खाले, एक बारी खाने से कुछ नहीं होता है. और कौन चा तुमने एक मिठाई का पीस भी उनको लगता है और उनकी पूरा schedule 15 देशा खराप पर रप्राप करता है अच्छा बोग जो पांशी से उनको तो फरक नी पड़ता बर आलरी वो लोग जो से इवन लहूर है या कराची है जो ब्रेकफास्ट बड़े हैवी करते हैं पूरियां और इस और वो सब कुछ बड़ा मतब दे आल्वेज वांट तो गो फॉर दे लेविश ब्रेकफास्ट पर लेविश का मतब यह नहीं कि आपने सारी तली वही चीज़ें कहानी है मैं एक चीज़ पर बिलीव करती हूँ खाएं बर्न आउट करें ठीक है आपने ब्रेवल मसाला लिया आपने पाई ले लिय आपने और कोई चीज़ खा ली आप उसके बाद क्योंके हिली अरिये आउपने लोगों को नोट किया है वह दो दो तीन तीन पराठे खाते हैं एक के बने वे सालन के साथ और उनकी बॉडी में इतना उनकी अच्छा है मसल काउंट है वो फिर उसके बाद उनका जो फिजिकल अक्टिविटी है इन ऑन्ना माउंटेंस तो हम लोग क्यूंके जो अक्सर लोग कोस्चन होता है कि हम तो सुभा 9 to 5 अली जॉब में बैठे रहते हैं तो थक के घर जाते हैं एट-9 तो क्लोक तक खाना काते हैं हम सो जाते हैं और देन्वी और देन्वी और देन्वी और यह आफिसमें भी इवन है तो वहां भी थोडा चैल कदमी करें रहें कितने फिर हैं वरना तो मेरा की तो ख्याल है कि जो इनसान अपने लिए कॉंशियस है वो तो कहीं पर नेवर स्किप जेम नेवर स्किप पको डाइट वह हमेशा प्रायर करेगा कि कि किस तरह से किया कि यह अपने बिल्कु ठीक है कि यह आपको अपनी प्रायर्टी करना पड़ता है अच्छा यह आप यूस्टू भी हो जाते है तना मुश्किल काम नहीं होता है जविर्य ऐसा है क्योंकि लोग समझते हैं कि बुना कोई मुश्किल काम मेरें के साथ हमेशा दो वक्त चाह पी और एक दम से आई गाट आई आई किम तो नो के बिकॉस आप इ इनर्जेटिक मील आप इंसेंट नहीं ताके जो बेसिक मील है वो स्किप भी ना और आपको वो अनर्जी दे अब मतलब यू के इनर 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 सेल्फ इस स्ट्रॉंगर देन दा आउटर साइट और आप आप आज अगर हल्दी हैं आप डिसियं करें के मैं फिफ्टीन देज अब मतलब आप के अपने कुछ गोल्स बना दें यू खांट ने रिए और रिंक लियू ने जंक फूड ने खाना मैं ऐर थी जरू ने कहना अगर तीन चीज़ें अ वंद इसेसरी लिओा बात करीऊं के वह अप जिस आप अपने कुछ गोल्स बना दें कि यू भाइट healthy fats, healthy proteins की जुरूरत है, यहां भी यह भी नहीं कह रही है कि आप बीफ, जो टीबोन इवन इंपोर्टेट सेक है या लोकली है जो भी है वो आप उसका फैट काउंट माइनस कर दें, आप खाएं आप बरन आउट करें, आप उसके साथ चलें देखें आपकी बोडी को उसकी पर जो खुराक है, उसको मैनेज करें किस वक्त पे कौन सी खाना खाना है, सबजियों के उकात कर, दुपहर के सबसे बेस्ट हैं, फ्रेश जूसे आप दुपहर जो बारा से आफटरनून आज़ा स्नैक ले सकते हैं, मिड़नाइट स्नैक्स जो के लोग बहुत अदा फून और वो कोई लोग होते हैं, आपको पता है उन लोग के लिए, इस्पेशली मेरा पेगाम है, वो जा सकते हैं कौन सी तरफ हैं, हमरून, डिसोर्डर पी आरहे हैं, नेक्स प्रोग्रम में इसको भी डिस्कॉस करेंगे, जी, तो आप ही देखे कि जो लोग, बिड़नाइट अनिल लोग देखे पर बिड़नाइट को पता है जो फाइविंग जो देखे यह हैं, एक्सर लोग क्योंकि अचल गैजट्स का यूज भाट अर बगडेशन का यूज अर बड़ी बडिसनी टीन बजे भी डिसकाज की जाती है तो इस लेयल से अजिए पर अगव मतब अभर कुछ बड़ा पूछा जाता है मुझे कि जनाब ये बता दें कि स्वीट क्रेविंग्स जए इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं चाहे कुछ भी खालें और क्रेविंग्स रहे हैं रिप्लेस विदा गुट फूट पूट कॉन्स बीन्स ओलिव मतलब लोबिया जो आपके सिलात की हैं हरी सबजियां कची सबजियां आप उसको लाइट सा सौते कर लें पर अगर आप पर वेट काम करना है तो आप उसमें कोई भी क्रीमी जो चीज है वो एडना कीजिये ब्लाइक पेपर सौल्ट लेमन यानि नमक काली मिर्च और लेमन के साथ उसको मेरिने किया जाए इसक जाए पर इन केस आप में वेट गेन करना है यह है तो आप टेक्ट सेलेट शेक्स और गुट परोटीन तो इस वेरी गुट फोर है और मोस्ट इपोर्टन क्यूंके जसे किड्नी इस दा फिल्ट्रेशन प्लांट हम जो चीज़ खाते हैं किड्नी के तुरू एक स्ट्रीट वो लोग जो के हाई प्रोटीन पर भी एवन है तो उनको चाहिए तकरीमन बैसे नॉमली तो बारा ग्लास रिको बेंड़ हैं हर मील में चार ग्लास पर उनको मैकसिमम मिनिमम सिक्टीन ग्लास ले ताकि उनकी जो किड्नी है वो साथ-साथ अच्छी तरह से प्रॉपर तरीक कर्म होता है वो तो यह करोुषग प्रॉपर भी जाओर करें किन बहुत कि नह们 पारी उप और इंहरी जो बात इनका है उरजाइघ कर पाते हैं जुके मैं करी हैं कर्देन ओनी होते हैं अच्य जो हमसरे इंआन कर चाहिए होता है तो यह तो ग्लोबल डिबेट बन चुकी है, इसके पर बड़ा डीटेल टॉपिक है, ज़नूर बात करेंगे, लेकिन अब इस तरह के डाइट प्लान्स जो फॉलो कर रहे हैं, उन चाहेंगे, जैसे कीटो डाइट प्लान कर रहा है, कीटो डाइट प्लान के बारे में क्यूकि बारे में अब पॉल्स लगात प्रिगनेंसी जब उनका एक्सेसिफ बेट है उन्होंने कंपरना होता है, जैसे कीटो भी सहुते है, जैसे कीटो अवी सबम्रान कीशोड मैं और बेकितों के बिसके लिए खिरेंगे मिलोरी प्लान है, क्याँ के लिए जैसे in store vs. रात उरात को ऊथा रात लुट बिन लियुट है यह टो नहीं हाइन दी तो यह एक तो तो इस पैसेटिक आम आपको तो सेर्फिटर्ग वेराइशन नहीं बेश पको ड्रात है जाएं आप कॉंसेट रखें कि आपका जो ग्रीन्स रेड्स आपने अगर एपल लिया है साथ में आप मिल्क प्रोड़क्ट ले रहे हैं योगर्ट का दो वक्त जो दही है उसका दो वक्त इस्तमाल करें एंटी बैक्टिरियल प्रॉपरटीज होती है आपको लोगों से जो बैमारियां ट्रांसफर होती है उससे भी बचाता है और उसके इलावा आपकी जो इंटर्नल इम्मुनिटी इसको स्ट्रॉंग करता है क्योंकि कुबते मुदाफित स्ट्रॉंग होगी तो हेल्दी मौश्रा बनता है बर्को जी जवेरिया थांक्यू सोवेरी मच बहुत शुक्रिया आपने थोड़ से वक्त में बहुत सारी हमें जो हमें जो नौलेज दी है डाइट के हवाले से और यह जो कलर्स की बात हो रही थी तो मैं बार बार यह सोच रहा था कि हमारें का मतलब जोग आर्टिफिशल क दोनी चाहिए तमाम चीज़ आपको खुद असेस करनी है कि आपको क्या चीज चीज करनी है और आजकल इंटर्नेट का दोर है हर चीज आपको अवेलिबल है अब इसके बारे में पढ़ें कि जो चीज़ आप कंसूम कर रहे हैं इसकी कैलरी काउंट कितना है कितनी कैलरी फिर हमेशा हर डॉक्टर, हर न्यूटिशनिस्ट, हर बंद आपको ये बताता है कि जितनी कैलरी से आपको अपको बेंट करना ज़रूरी है तर बंद आपको ये बताता है तर बंद आपको ये बताता है